नमस्कार मेरे किसान भाइयों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर। किसान भाइयों, आप सब देख रहे होंगे और बहुत सारे किसान भाइयों के मेरे पास फ़ोटो भी आते हैं, वीडियो भी, मैसेज भी कि मनोज भाई ज़ीरो दो सौ अड़तीस गन्ने में हमने ये भी दवाई लगा ली, वो भी दवाई लगा ली, लेकिन सुंडी हमारे गन्ने में बहुत भयंकर तरीके से आ चुकी है, अब हम क्या करें? किसान साथियों, ये बिल्कुल सच है कि ज़ीरो दो सौ अड़तीस वेराइटी में रोग आने की जो तादाद है, जो परसेंटेज है, वो इतनी ज़्यादा बढ़ चुकी है कि जिस भी समय इस प्रजाति में दवाई की मात्रा हल्की होती है, कम होती है, उसी टाइम पे तुरंत इसमें रोग आ जाता है। किसान साथियों, ये क्लेंट्रानिलीप्रोल साल्ट है। मैंने कई सारी वीडियो में इसका ज़िक्र करा। ये कोरोजन, वर्टिगो, फटेरा, एम्प्लीगो, वॉल्यूम फ्लेक्सी सभी दवाइयों के अंदर, अच्छी दवाइयों के अंदर ये साल्ट आता है। और इसका इस्तेमाल मैंने बताया था पहले ही कि खड़े गन्ने में ही इसको ज़मीन में चला दो तो आगे रोग नहीं आएगा। किसान भाइयों, जिस भी मेरे किसान भाई ने इसका इस्तेमाल करा, मैंने भी करा, मैं आपको दिखाऊँगा खेत भी, कहीं पे भी कोई रोग नहीं आया। सबसे पहले तो मैं बता दूँ, ये साल्ट ज़मीन से काम करता है, जड़ से काम करता है। और बहुत सारे मेरे किसान भाई, 50 परसेंट ऐसे किसान हैं जो कोरोजन बाज़ार से खरीद के लाते हैं और उसको स्प्रे में लगा देते हैं ऊपर पत्तों पे, जिसका रिजल्ट 25 परसेंट ही किसानों को मिलता है। किसान भाइयों, लंबा रिजल्ट अगर आपको इसका लेना है तो आपको इसको ज़मीन में डालना, पेडी गन्ने में आप खाद में मिला के भी डाल सकते हैं क्योंकि सारे खेत में जड़ फैली रहती है, पानी में भी चला सकते हैं, लेकिन पौधे गन्ने में आपको इसकी ड्रिंचिंग ही करनी है खूड़ पे। किसान साथियों, अब मैं आता हूँ जीरो दो सौ अड़तीस की बीमारी पे। मैंने कई सारी वीडियो में ये भी बताया कि इसको कैसे हम रोकथाम कर सकते हैं। किसान साथियों, ये जो क्लेंट्रानिलीप्रोल साल्ट है, जब आप इसको ज़मीन में चला देंगे, ये एक टीके की तरह काम करती है दवाई। यानी कि इस प्रकार समझिए, जिस जैसे कोरोना के लिए हमने आपको, किसी ने भी आपको टीका लगा दिया तो आपको फिर कोरोना नहीं होगा, और अगर होगा भी तो वो आपको नुकसान ज़्यादा नहीं पहुंचाएगा। अगर किसी भाई के खेत में सुंडी लगी हुई है तो ये बिल्कुल भी नहीं मारेगी। ये क्या काम करता है साल्ट किसान साथियों, ये जड़ में चढ़ेगा और जो भी सुंडी अंडा दे रही है उससे दोबारा तितली नहीं बनेगी, उससे सुंडी नहीं बनेगी बिल्कुल भी, और ये जो चक्र है बार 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 टॉप बोरर वाला, ये टूट जाएगा। केवल और केवल ये काम रहता है इस टीके का, इस दवाई का, इस साल्ट का। तो मैं हर वीडियो में पिछले दो महीने से कह रहा हूँ कि इस साल्ट को आप ज़मीन में चला दो, ज़मीन में चला दो, खाद में डाल दो, लेकिन बहुत कम किसानों ने इस्तेमाल करा और जिसने करा उसको रिजल्ट मिले। किसान भाइयों, अब आते हैं ऐसी स्थिति पे कि अगर आपके खेत में सुंडी लगी हुई है बहुत भयंकर तरीके से, तो किसान भाइयों ईमामेक्टिन डबल डोज लगा दो उसकी, 100 ग्राम की जगह 200 ग्राम ईमामेक्टिन लो, कार्टप लो और क्लोरोसाइपर, तीन साल्ट आप स्प्रे कर दो किसान भाइयों। कार्टप लेना है आपको 50 परसेंट वाला आसानी से बाजार में मिल जाता है पाउडर फॉर्म में, या पिछहत्तर परसेंट सत्तर परसेंट में जो आता है कार्टप उसको लीजिए, ईमामेक्टिन लीजिए, कार्टप लीजिए और क्लोरोसाइपर, तीनों दवाइयों का इस्तेमाल कर दीजिए किसान भाइयों, सुंडी मर जाएगी। और ये जो साल्ट है उसको नीचे चलाओ किसान भाइयों। केवल और केवल चार हज़ार रुपये में ये एक लीटर दवाई हमें मिलती है किसान भाइयों।
और जहाँ हमें क्रोजन वर्टिगो फटेरा पाँच बीघे की दवाई अट्ठारह सौ रुपये की मिलती है किसान साथियों, पंद्रह सौ से अट्ठारह सौ रुपये का खर्च होता है, ये केवल और केवल छः सौ रुपये का खर्च एक एकड़ खेत में आएगा। इसको ज़मीन में चलाओ, पेडी गन्ने में जैसे मैंने बताया आ, पानी में चला दो और पौधे गन्ने में आपको इसकी ड्रिंचिंग ही करनी है किसान भाइयों, तभी आपको रिजल्ट मिलेंगे। ये एक टीका है, आ, लंबे समय तक हमें इसके रिजल्ट मिलते हैं अगर हम ज़मीन में चलाते हैं, इम्यूनिटी ही बन जाती है हमारी फसल में। और किसान भाइयों, क्योंकि जीरो दस सौ अड़तीस बिल्कुल ख़राब होने की कगार पे है, आप इस पर बीस दिन पे अगर सुंडी नहीं लगी है तो एक हल्के कीटनाशक का स्प्रे करते रहें, जैसे कि फिप्रोनिल हो गया, इमिडाक्लोप्रिड हो गया, आ, या कार्टअप हो गया, या कोई भी आप बाज़ार से क्लोरोसाइपर हो गया, आप बाज़ार से कार्बोसल्फान हो गया, कोई भी बाज़ार से एक कीटनाशक लाओ, 400 से 500 एम एल पाँच बीघे खेत में स्प्रे करते रहो 20 दिन पे। किसान भाइयों, यही इसका एक उपाय है इसको चलाने का, एक डेढ़ साल जब तक ये हमारे पास है बीज। और किसान साथियों, और कोई दूसरा उपाय नहीं है। और वीडियो पे दिए गए नंबर पे अगर किसी भी भाई को ये दवाई चाहिए, ये साल्ट चाहिए ज़मीन में चलाने के लिए, तो इस नंबर पे दिए गए पे व्हाट्सएप मैसेज केवल आपको करना है, इस पे कॉल नहीं लगेगी। और किसान साथियों, जिनको भी ये चाहिए, मैं एड्रेस बता दूंगा, बुढ़ाना से लेके जिसको जानी है वहाँ से ले जाना, और जो भी दूर मंगाना चाहता है वो अपना एड्रेस दे दो, मैं उस, उसको भिजवा दूंगा किसान भाइयों। और इसका इस्तेमाल करो किसान साथियों, जहां आप अठारह सौ, दो हज़ार, पच्चीस सौ रुपये तक भी एक एक एकड़ में खर्च कर रहे हो दवाई का, आप इसका इस्तेमाल करके देखिए, छः सौ सात सौ रुपये में प्रति एकड़ का खर्च है, ज़मीन में चलाइए, बेहतरीन रिजल्ट आपको मिलेंगे। धन्यवाद।